Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब काफ़ी अच्छे होंगे। तो गाइज़ आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं चलिए, और उम्मीद यही करती हूँ कि आज का जो व्लॉग है वो आपको पसंद आएगा। सुबह सुबह का टाइम है और व्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है बेडशीट को चेंज करने से। तो आज मुझे बेडशीट चेंज करनी थी और गर्मी जो है ना बहुत ज़्यादा हो रखी है। आप सबके यहाँ पर कैसी हो रही है? मतलब ये जो टाइम है ना वो पीक टाइम चल रहा है अभी गर्मियों का। तो बस कोशिश यही रहती है कि फटाफट सुबह में ही सारे काम कर लिए जाएं, जिससे कि क्योंकि मेरी जो बालकनी वगैरह है, जो किचन है, उसमें शाम तक बहुत ज़्यादा धूप आ जाती है तो पूरा घर जो है ना बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। तो इसीलिए मेरी कोशिश रहती है कि जितने भी काम है ना वो मॉर्निंग में ही कर लूँ मैं सारे। तो बेडशीट वगैरह चेंज की, न्यू बेडशीट डाली और फिर मैं चली गई थी नहाने के लिए। नहाकर आई हूँ, हेयर वॉश भी किया था आज। और गर्मियों में ना मतलब हर 2 दिन में हेयर इतने पसीने में भीग जाते हैं, इतने चिपचिपे हो जाते हैं ना कि मन करता है कि जो है हर दूसरे दिन हेयर वॉश कर लिए जाएं। तो अभी बस मैं यहाँ पर हेयर वॉश किए थे और मन ये करता है ना बस कि पंखे के नीचे ही बैठे रहो। तो यहाँ पर मैं अपना थोड़ा बहुत जो स्किन केयर वगैरह करना है वो कर रही हूँ और उसके बाद जो है आगे के काम शुरू होंगे। जैसे सबसे पहले मुझे जलाना है दीपक। तो मैं आ गई थी यहाँ अपने मंदिर वाले रूम में और आज मुझे जो मंदिर के बर्तन है ना वो भी साफ़ करने थे, क्योंकि 4-5 दिन हो गए थे क्लीन नहीं हुए थे। तो फिर जो है ना ये गंदे लगने लगते हैं, अच्छे नहीं लगते हैं। तो बस यहाँ पर मैं किचन में इनको लेकर आ गई थी और मैं अपने जो मंदिर के बर्तन हैं हमेशा से पीताम्बरी से क्लीन करती हूँ। बहुत ही ईजिली क्लीन हो जाते हैं और टाइम भी ज़्यादा नहीं लगता है। तो यहाँ पर सारे बर्तन मैंने क्लीन किए और फिर धुलकर मैंने इनको यहीं पर रख दिया था। मेरा जो काउंटर टॉप था ना वो बिल्कुल साफ़ था। साफ़ करने के बाद ही मैंने यहाँ पर जो है मंदिर के बर्तन साफ़ करने स्टार्ट किए थे। उसके बाद यहाँ आ गई हूँ मंदिर में और यहाँ पर अभी दिया बाती करूँगी मैं, पूजा वगैरह करूँगी। उसके बाद मुझे अपनी जो है किचन में जाकर लंच की तैयारी भी करनी है। तो जो पूजा का जल था वो मैंने बाहर प्लांट रखा है ना उसमें चढ़ा दिया है। और अब लंच का तो मैंने पहले से ही सोच रखा था। आज मैं बनाने वाली थी जो वो होती है ना साबुत मसूर, वो उसकी दाल। और गर्मियों में ना ये वाली दाल बहुत अच्छी लगती है, स्पेशली जो हम गांव से लेकर आते हैं वो वाली। जो यहाँ पर grocery में मिलती है ना वो मिलती है मलका मसूर, जो कि हमें बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, तो इसलिए हम गांव से ही लेकर आते हैं। ये ना थोड़ी साइज़ में छोटी होती है।
और इस दाल में अगर कच्चा आम डाला जाए तो इसका टेस्ट जो है डबल हो जाता है। तो यहाँ पर कच्चा आम भी रखा हुआ था, तो मैं जो है बॉईल करते हुए ही इसको डाल दूँगी। आप चाहें तो इसमें तड़का लगाने के बाद भी डाल सकते हैं, इसका टेस्ट तब भी अच्छा ही आता है। तो यहाँ पर बस कच्चा आम डाल दिया है, नमक डाला है और अब दाल को जो है मैं बॉईल होने के लिए रख दूँगी। साथ के साथ दूसरी साइड में यहाँ पर जो वो होता है मेलन, वो कट कर रही हूँ। और अभी जो मेलन है ना वो इतने टेस्टी आ रहे हैं, इतने मीठे आ रहे हैं ना। वाटरमेलन तो हमारा जो है वाटरमेलन के साथ इस बार एक्सपीरियंस ज़्यादा अच्छा नहीं रहा। इतने सारे वाटरमेलन मंगाए बट कोई भी अच्छा नहीं निकला। तो अब हम जब भी मंडी से लेकर आते हैं ना तो उसे मतलब थोड़ा सा कटवा कर लेकर आते हैं कि अंदर से सही है या नहीं, नहीं तो जितने भी वाटरमेलन मंगाए थे ना वो सारे अंदर से वाइट निकलते थे। अब यहाँ पर दाल तो बॉईल हो गई थी। अब इस दाल में मैं तड़का लगा रही हूँ। इस दाल में बहुत ही सिंपल सा बस हींग और प्याज का तड़का लगता है और बहुत टेस्टी लगती है ये दाल। साथ ही थोड़ा सा एक टमाटर मैंने डाला है। अगर आपका जो टमाटर वो देसी है, क्योंकि जो देसी टमाटर होते हैं ना वो खट्टे होते हैं, तो आप देख कर डालिए, नहीं तो दाल इतनी खट्टी हो जाएगी कि आपसे खाई भी नहीं जाएगी। मेरा तो हाइब्रिड वाला टमाटर था जो खट्टा नहीं होता, तो मैंने एक टमाटर डाला है। और बस यहाँ पर लंच बना लिया था। और अब मैं आपसे सीधा मिल रही हूँ नेक्स्ट मॉर्निंग। तो यहाँ बस सुबह का टाइम था और मैं उठकर सीधा आ गई थी वॉशरूम में फ्रेशन अप होने के लिए। तो मैंने कल दोपहर के बाद फिर व्लॉग नहीं किया था क्योंकि गर्मी सच में इतनी ज़्यादा थी ना कि मन ही नहीं कर रहा था। तो हम जो है ना कमरे में ही बैठे थे फ़ैन एसी चलाकर, और फिर मैंने इसलिए कोई शूट नहीं किया। अभी सुबह से मुझे ध्यान आया कि मैं व्लॉग भी बना रही थी जिसको मैंने एंड भी नहीं किया। तो सुबह सुबह बस सबसे पहले भगवान जी को हाथ जोड़ती हूँ और उसके बाद ही मैं अपने जो है काम शुरू करती हूँ। तो सबसे पहला काम जो होता है मेरा उठने के बाद वो होता है हल्का सा गुनगुना पानी पीना। तो अभी मैं डाइनिंग टेबल पर बैठकर हल्का गुनगुना पानी पीऊँगी और उसके बाद सुबह की जो पहली झाड़ू होती है ना मैं वो लगाती हूँ। तो यहाँ पर झाड़ू वगैरह भी लगा ली थी, पानी वगैरह सब पिया गया था। मैं आ गई थी किचन में, जो दूध के पैकेट वगैरह आए हैं और सब्जी हो गई थी ख़त्म, तो एक दो सब्जी भी मंगाई है, वो सब मैं यहाँ पर निकाल के रख रही हूँ। और आप नीचे बैग देख रहे होंगे ना, तो ये ब्लिंकिट के हैं जिसमें कल रात grocery आई थी।
तो अभी मैं नाश्ते की तैयारी कर रही हूँ। नाश्ते में मैंने सोच लिया था कि क्या बनाना है, तो उसी से रिलेटेड सारा सामान फ्रिज और फ्रीजर में से निकाल रही हूँ। तो आज घर में बनने वाला था डोसा एंड सांभर। तो दोनों के ही ना प्री मिक्स थे मेरे पास, जो रेडीमेड आते हैं ना वो, और काफ़ी टाइम से रखे हुए थे ये। तो मैंने फिर सोचा एक्सपायर होने से पहले जो है ना इनको ख़त्म कर लें, क्योंकि फिर बेकार ही ये जो है ना मुझको फेंकने पड़ेंगे और इस तरह से जो है ना पैसे ही वेस्ट होते हैं। तो इससे तो अच्छा है कि चीज़ों को यूज़ कर लिया जाए। ये जो इसका डोसा बनाने वाला था ना, ये तो काफ़ी टाइम से मैंने लेकर रखा था, बट अभी जो है ना मुझे साउथ इंडियन इतना अच्छा लगता नहीं है, तो ये बनाया नहीं था। बट फाइनली जब मैंने देखा कि उसकी डेट जो है ना 1-2 महीने की ही बची है, तो फिर मैंने सोचा कि चलो पैसा वेस्ट करने से अच्छा है कि इसको बना लिया जाए। तो यहाँ पर मैं बना रही थी इसको। और मैं आप सबसे ना यहाँ सजेशन लेना चाहूँगी कि मैं जैसे डोसा वगैरह बनाती हूँ तो शुरू के 2 या 3 डोसा तो मेरे बहुत अच्छे से बनते हैं, बहुत अच्छे से निकल जाते हैं। बट धीरे धीरे जो है ना जब जैसे ज़्यादा डोसे बनते हैं ना तो वो तवे पर चिपकने लगते हैं और मुझे समझ नहीं आता कि कहाँ मिस्टेक हो रही है, तवे का टेम्परेचर ज़्यादा है या कम है। तो गाइज़ अगर आप को इसका सोल्यूशन पता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मुझे क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए पहला डोसा था कितना ही अच्छे से बनकर रेडी हुआ, और फिर मैंने दूसरा डोसा बनाया, वो भी बहुत अच्छे से बना था। बट उसके बाद जो है ना पता नहीं क्यों इतने ज़्यादा वो चिपकने लगे थे। तो यहाँ पर बस डोसे बनाए थे और फिर हम सब ने यहाँ पर अपना नाश्ता कर लिया था। इसको थोड़ा सा और हेल्दी बनाने के लिए मैंने इसमें पनीर की स्टफिंग कर दी थी, क्योंकि आलू थे नहीं घर में बॉईल हुआ, तो इसलिए पनीर ही डाल दिया था। तो पनीर की स्टफिंग भी काफ़ी अच्छी लग रही थी। उसके बाद मैं आज आ गई थी यहाँ पर कपड़े वॉश करने के लिए। कपड़े क्या, आज घर के जितने भी घर के टॉवल है ना वो वॉश करने का दिन था मेरा। जैसे हम तीनों के जो हम यूज़ करते हैं या बाथरूम में जितने भी यूज़ होते हैं, किचन में, मतलब घर में जितने भी टॉवल यूज़ होते हैं ना वो सारे आज वॉश होने थे। साथ ही मेरा लिक्विड डिटर्जेंट ख़त्म हो गया था, तो यहाँ पर उसको भी मैं फिल करके रख दूँगी। उसके बाद मैं आई इस साइड अपने शू रैक के साइड, और मैंने कल ना अपने पूरे घर के रनर वॉश किए थे। और उनको वॉश करने के बाद ना मैंने जैसे बताया कि शाम तक जो है ना घर बहुत गर्म हो जाता है, तो कोशिश यही रहती है मेरी कि मैं सुबह में कर लूँ, तो इसलिए मैं आज उन सारे रनर को यहाँ पर डालने वाली थी। और मुझे कमेंट भी आए थे कि आपके ये रनर कहाँ के हैं, तो गाइस सारे जितने भी मोस्टली रनर हैं ना मेरे, वो मैंने अमेज़न से परचेज़ किए हैं। सिर्फ एक रनर जो यहाँ इस वाले शू रैक पर डला रहता था ना, येलो एंड वाइट, वो मैंने बंजारा मार्केट से लिया था जब मैं गुड़गांव रहती थी। नहीं तो ये ब्लू वाला भी और जो सेंटर टेबल पर है और जो मेरे बेडरूम में है, वो सारे ही रनर जो है ना अमेज़न से मैंने परचेज़ किए थे।
अब यहाँ पर मैंने इस बार ये ब्लू वाला डाला है क्योंकि थोड़ा सा मुझे चेंज करना था और ये मेरी जो ऊपर वॉल हैंगिंग लगी हुई है ना, इसके साथ मैच भी हो रहा था। उसके बाद मैंने थोड़ा सा शू रैक वगैरह को भी अच्छे से ठीक किया, उसके शूज़ वगैरह, और फिर मैं आ गई थी अपने इधर क्योंकि जो टीवी कैबिनेट पर रनर था वो मैंने वहाँ डाल दिया था और जो शू रैक पर डालती हूँ वो मैं यहाँ पर डाल दूँगी। तो इस तरह से बस सुबह में जल्दी जल्दी काम करने की मेरी कोशिश है कि फटाफट से काम हो जाए। और सारी चीज़ें हटाकर एक बार मैंने इसको पहले मतलब सूखे कपड़े से क्लीन कर लिया था रैक को, क्योंकि आपको पता है धूल तो आती ही रहती है। और ये वाला रनर जो आप देख रहे हैं ना, ये मैंने बंजारा मार्केट से लिया था और ये काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में मुझे मिल गया था। क्वालिटी इसकी अमेजिंग है, मतलब इतना सॉफ्ट है ना ये, तो ये रनर ना मुझे बहुत पसंद आता है। अभी बस थोड़ी सी जो है मैं यहाँ की सेटिंग भी चेंज कर रही हूँ। सेटिंग थोड़ी सी चेंज कर दो ना तो थोड़ा नया नया लगता है। तो यहाँ पर मैंने अपना जो ये था फ्लावर वगैरह थे वो रखे थे और दूसरी साइड मैंने बस अपना बोतल वगैरह, सो पीसेस वगैरह अच्छे से पोंछ कर, झाड़ पोंछ कर रख दिए थे। तो टीवी कैबिनेट को मैंने आज अच्छे से क्लीन किया सारी को ही, क्योंकि काफ़ी धूल हो रही थी नीचे ना, बहुत छोटे छोटे से सो पीसेस रखे हैं, तो जो ज़्यादा छोटी चीज़ें होती हैं ना उनको क्लीन करने में ज़्यादा टाइम जाता है, तो उनको क्लीन किया। और फिर उसके बाद सेंटर टेबल को मैंने कोलिन की हेल्प से क्लीन किया और ये वाला जो रनर है वो मैंने डाल दिया। ये रनर जो था ना, ये वैसे डाइनिंग टेबल के लिए मैंने मंगाया था। इसके साथ 6 वो भी आए थे जो प्लेस में मैट होती हैं वो, बट ये मुझे ज़्यादा पसंद नहीं आया तो फिर मैं इसको सेंटर टेबल पे यूज़ करती हूँ। बाहर के सारे काम हो गए थे, सब कुछ हो गया था घर का। अभी जो था मैंने सोचा चलो घर तो थोड़ा चमका दिया है तो खुद को भी थोड़ा सा जो है चमका ही लेती हूँ। तो आज मेरा मन था जो मेरा फेवरेट बेसन वाला फेस पैक है वो लगाने का, तो मैं बस वही मिक्स करके ले कर आ गई थी। और सच में इसका ना इतना अमेजिंग रिजल्ट मिलता है। वैसे तो मैं रेडीमेड जो फेस पैक आते हैं वो भी यूज़ करती हूँ, बट कभी-कभी जब मेरा मन करता है ना, जब मेरे पास टाइम थोड़ा होता है, तो मैं ये वाला फेस पैक यूज़ कर लेती हूँ। तो मैं अभी इसको लगा रही हूँ और इसको लगाने के बाद जो है ना थोड़ा बहुत बाथरूम क्लीन करूँगी और कुछ कपड़े हैंड वॉश करने के हैं वो करूँगी, तो तब तक मेरा ये फेस पैक अच्छे से सूख जाएगा। और उसके बाद फिर मैं शावर लेकर आ गई थी बाहर। और आज मेरा ये डिफ्यूज़र ऑन करने का मन था क्योंकि मैंने 2 न्यू इसेंशियल ऑयल मंगाए थे, रोज़मेरी और एक का मुझे नाम ध्यान नहीं आ रहा है। तो जो रोज़मेरी था ना उसकी स्मेल इतनी अमेजिंग थी ना गाइस, जब मैंने उसको इसमें लगाया ना सच में पूरा घर महकने लगा था।
और इस तरह से जब घर महकता है ना तो मन लगता है, क्योंकि एक भीनी भीनी खुशबू आती रहती है। और मुझे तो मतलब ये जो भीनी भीनी खुशबू होती है ना मुझे बहुत पसंद आती है, तो मन खुश रहता है। और कहते भी हैं कि जो ये एसेंशियल ऑयल होते हैं ना, अगर आपका मूड ऑफ है तो आप इनको जो है ना डिफ्यूज़र में लगा लीजिए, तो आपका जो मूड है ना वो एकदम फ्रेश हो जाता है। तो बस उधर डिफ्यूज़र चल रहा था, इधर मेरा खाना बन गया था। साथ ही मैंने बताया था ना ब्लिंकिट से grocery आई थी कल रात में, तो रात में तो बिल्कुल भी मन नहीं था इसको लगाने का क्योंकि गर्मी इतनी ही थी। तो मैंने सोचा कि चलो नेक्स्ट डे मॉर्निंग में इसको जो है ना मैं अरेंज करके रख दूँगी। अभी ब्लिंकिट में क्या होता है, कभी-कभी तो सारा सामान अच्छे से आता है, बट कभी-कभी इतनी गंदी आती है ना चीज़ें, मतलब इतनी धूल होती है उन पर। तो जैसे इस बार जो ऑयल की बोतल थी या जो ये पैकेट था सब पर इतनी धूल थी, तो मुझे ना इन सबको पहले गीले कपड़े से क्लीन करना पड़ा। और मैं अभी जो है ना गीले कपड़े से इनको साफ़ करके एक साइड रख दूँगी, जिससे कि जब तक हम खाना वगैरह खाएंगे इनका जो भी मतलब गीले कपड़े का मॉइस्चर वगैरह वो सारा हट जाएगा। तो अभी मैंने सारे ये क्लीन करके रख दिए थे और अभी मैं यहाँ पर खाना खाऊंगी क्योंकि लंच का भी टाइम हो गया था। और सबसे पहले डुग्गू को दूंगी, उसके बाद मैं अपनी प्लेट लगाऊंगी। तो आज हिमांशु गए हुए थे ऑफिस, तो बस आज डुग्गू और मैं ही थे घर में। तो आज सिर्फ दाल चावल ही बने थे और दाल भी वो बनी थी जो हिमांशु को कम पसंद है। तो यहाँ पर मैंने अपना भी लंच लगाया। अब थोड़ा आराम से बैठकर मैं लंच करूँगी और फिर जो है ना मुझे इस सारी grocery को लगाना है, क्योंकि grocery ना मेरी सारी ही ख़त्म हो गई थी। आप देख रहे होंगे बॉक्सेस बिल्कुल खाली हैं, दालें तो मतलब बिल्कुल ही ख़त्म हो गई थी। सिर्फ मसूर वाली दाल जो आज मतलब कल मैंने दिखाई थी वो बनी थी ना, तो वो ही थी, नहीं तो सारी दालें ख़त्म थी। तो अभी जितनी भी grocery आई थी ना इस सबको मैं उसमें रिफ़िल करके रख दूँगी, क्योंकि सारे बॉक्सेस खाली हैं और शायद एक दो पैकेट ही बचता है किसी सामान का, नहीं तो सारे जो है ना मैंने फिल करके रख दिए थे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने दालें लगानी स्टार्ट की हैं। और ये जो मेरे बॉक्स हैं ना इनमें 1 kg दाल आ जाती है, थोड़ी सी ही बचती है, नहीं तो आ ही जाती है। और चने की जो दाल है ना वो मैं हमेशा हाफ kg ही मंगाती हूँ, क्योंकि चने की दाल सबसे जल्दी ख़राब होती है। तो यहाँ पर बस दाल मैंने फिल की और फिर इन बॉक्सेस को जो है ना मैं पहले थोड़े हल्के गीले कपड़े से ऊपर से क्लीन कर दूँगी और फिर सूखा कपड़ा लगाकर इनको इनके प्लेस पर रख दूँगी।
तो सारे बॉक्सेस यहाँ पर गीले और सूखे दोनों कपड़ों से मैंने अच्छे से क्लीन कर लिए हैं। अब जहाँ पर मुझे इन्हें रखना है ना, तो थोड़ा सा वहाँ पर भी मैंने क्लीन कर दिया था, क्योंकि बॉक्स रखे रहते हैं ना तो मतलब उसको डेली क्लीन कर पाना पॉसिबल नहीं है। बट आज सारे बॉक्स निकले थे तो फिर मैंने वहाँ इस वाली कैबिनेट को भी थोड़ा सा क्लीन कर दिया था। उसके बाद जो नंबर आता है वो आता है नाश्ते में जो चीज़ें यूज़ होती है ना उनको फिल करके रखने का, जैसे सूजी है, पोहा है और वर्मीसेली वगैरह थी, उन सबको जो है ना मैं जार में फिल करके रख दूँगी। नाश्ते की भी चीज़ें जो है ना मोस्टली ख़त्म ही हो गई थी, तो उन सबको यहाँ पर फिल करके रख दूँगी। और जो पैकेट में बच रही हैं ना चीज़ें, उनको मैं रबड़ बैंड से बाद में बंद करके रख देती हूँ, तो वो ऐसे के ऐसे ही रहती हैं। तो यहाँ पर देखिए पोहा डाल रही हूँ मैं और सूजी भी डल गई है। अब जो है ये चीज़ें तो मैंने अरेंज कर दी थी। नट्स थे वो भी ख़त्म हो गए थे, तो नट्स को भी यहाँ पर मैं सबको वन बाई वन करके भर के रख रही हूँ। बोटल्स जो है ना सारी ये खाली हो गई थी, तो किशमिश, बादाम, काजू, अखरोट वगैरह सब जो है मैंने भर कर रखे। और थोड़े से जो है ना ये छुआरे बचे हुए थे पैकेट में, तो वो भी बस रख दिए थे और पैकेट हो गया था खाली। अब नंबर आता है किचन को क्लीन करने का, क्योंकि मैंने जो है ना लंच बनाने के बाद किचन क्लीन नहीं की थी, क्योंकि मुझे पता था grocery अरेंज करके रखूँगी तो फिर से गंदी होगी। तो लंच करते ही मैंने grocery अरेंज कर ली थी और उसी के बाद अब मैं इकट्ठा किचन को क्लीन कर रही हूँ। किचन काउंटर टॉप सब क्लीन हो गए थे। अब बाद में सबसे नंबर आता है झाड़ू लगाने का, और झाड़ू लगाने के बाद एक सबसे मजबूरी वाला काम ये होता है मेरा, क्योंकि धूप बहुत आती है किचन में, तो मुझे इस तरह से एक कपड़ा हैंग करना पड़ता है। विंडो पर चार्ट पेपर है तो इसको नीचे कर देती हूँ ना, तो जो है ना किचन में गर्मी कम लगती है। तो बस इस तरह से जो है मेरा काम हो जाता है। और फिर मैं जाऊँगी रूम में, एसी चलाकर हम दोनों मम्मी बेटे बैठेंगे थोड़ी देर। और यहीं पर बस मेरा आज का जो काम था वो ख़त्म हो गया था और आज का व्लॉग भी मैं यहीं पर ख़त्म करती हूँ। I hope आज का व्लॉग जो है आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलती हूँ।